एक रात पहले ही इरादा करके सोए थे कि आज नाश्ते में कीमा, अंडे और पराठे बनेंगे। और ये इतनी आसान कीमे की रेसिपी है ना कि शायद ही आपने ऐसी कभी रेसिपी बनाई होगी। और अंडों के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही डेडली है। और पराठों के बारे में तो क्या कहना, आपका पेट भर जाएगा लेकिन दिल नहीं भरेगा। तो करना क्या है, इसके लिए यहाँ पे हमने आधा टेबलस्पून धनिए का लिया है और आधा टेबलस्पून ज़ीरा, और दोनों चीज़ों को आपने दरदरा सा कूट लेना है। तो यहाँ पर हम एक पैन लेंगे और ये हमने थोड़ा सा फैला हुआ पैन लिया है क्योंकि इसी में कीमा और इसी में अंडे बनेंगे। तो एक पाउंड के करीब हमने यहाँ पर कीमा डाल दिया। ये मटन है, आप चाहें तो चिकन का कीमा भी ले सकते हैं। साथ ही में एक बड़ी प्याज स्लाइस करके डाल दी और एक टमाटर, और इसे बिल्कुल बारीक चॉप नहीं करना, बस बड़ा बड़ा हमने स्लाइस ही कर दिया था इसे। एक टेबलस्पून भरकर अदरक, लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट डालेंगे। अगर आपके पास सिर्फ अदरक लहसुन हो तो उसका एक चम्मच डाल दें और हरी मिर्चें एक से दो अदद जो हैं वो आप काट के डाल दें। साथ में डालेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, साथ में जाएगा इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच नमक का लेंगे। ये नमक का हिसाब बिल्कुल बराबर है, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। डेढ़ छोटी चम्मच हमने यहाँ पर काली मिरी का पाउडर डाल दिया और साथ ही में डालेंगे जो कुटा हुआ धनिया और ज़ीरा था वो भी डाल देंगे। तो जैसे कि आपने देखा सारी की सारी चीज़ें एक साथ ही हमने डाल दी। इसे कहते हैं बैठा कीमा, यानी कि सारी चीज़ें एक साथ डाल के ना आप इसे चूल्हे पे चढ़ा देंगे तो ना ही आपको इसको भुनाई करने की ज़रूरत है ना कुछ, बस शुरू से ही आपने कीमे के साथ ही प्याज, टमाटर और सारे मसाले डाल दिए। और इसमें जो है ना अब आप थोड़ा सा आधा ग्लास पानी का डाल दें। कीमे को अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहें। और बस ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ना अब हम इसे ढकना ढक कर पकने के लिए रख देंगे। तो देखें कितना आसान है इसका बनाने का तरीका। और ये है कि हमने सुबह के टाइम पे इसे बनाया था और यकीन जाने इतना जल्दी ये बना था और इतना मज़े का ना कि आज बनाया तो सोचा आज ही रेसिपी शेयर की जाए। यहाँ पर अब हम पराठे की तैयारी कर लेंगे। तो इसमें हमने ढाई कप होल व्हीट फ्लावर लिया है, यानी कि आपने गंदम का आटा लेना है, और साथ ही में हमने एक छोटी चम्मच नमक की डाल दी। इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था और बस फिर आप पानी से इसका अच्छा सा आटा गूंद लेंगे और इसका नरम आटा गूंदना है, बहुत ज़्यादा इसे सख्त नहीं रखना। तो हमारी अम्मी हमेशा ये कहती हैं कि भाई आप रोटी बनाओ और आपको नरम और मुलायम रोटी खानी हो तो उसके लिए आटा जो है ना वो नरम ही गूंदें, तो बहुत ज़्यादा सख्त नहीं इसको रखना। और बस इसको हम पानी से गूंदते जाएंगे, इसमें मज़ीद कोई तेल या आपको घी वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो सारी चीज़ें जो हैं वो हम ऊपर से डालेंगे। तो यहाँ पे हम बीच में चेक भी कर लेते हैं कि कीमे का क्या हाल है, क्योंकि ये आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पानी ऐसे नहीं कि बिल्कुल ही ड्राई हो जाए और नीचे वो कीमा आपका लगने लगे। तो यहाँ पे हम इसको हम थोड़ा-थोड़ा हिलाते भी जाएंगे ताकि प्याज और टमाटर हैं जो वो अच्छी तरह से कीमे में मिक्स हो जाएं। और अभी कीमे में कसर बाकी है तो इसे जो है हम मज़ीद पकने देंगे। ज़रूरत हो तो थोड़ा पानी डाल दें, हमने ऐसे ही उसे फिर से ढक कर ना पकने के लिए रख दिया।
और ये देखें आटा भी जो है हमारा गूंद के तैयार हो चुका है। इसे चेक करके आपको दिखा रहे हैं कितना सॉफ्ट है। और ऊपर से आप चाहें तो थोड़ा सा बस तेल या घी वगैरह डाल के ना इसे अच्छे से हम कवर कर देंगे। तो आटा तो हो गया हमारा तैयार, कीमा हमारा पक रहा है। तो जल्दी जल्दी से अब हम इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे तकरीबन दो से ढाई कप हमारा आटा था, तो इसमें जो है ना हमने पाँच बड़ी साइज़ के पेड़े बना लिए, तो इसके हम पराठे बनाएंगे। और ये जो पेड़े हैं पराठों के, ये नॉर्मल रोटी के पेड़ों से थोड़े बड़े होते हैं। अच्छा, अब जो है हम पराठों के लिए सारे हमारे पेड़े तैयार करके रख देंगे पहले। तो यहाँ पे आपने एक पेड़ा लेना है, उसकी हम बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। और ये है कि सारों को हम पहले तैयार करके ना एक साइड पर रख लेंगे और फिर जो पहले जो पेड़ा तैयार किया था उसे बेल कर हम पराठा भून देंगे। अच्छा, यहाँ पे देखें हम यहाँ पे लगाएंगे इन पराठों में होम मेड घी। तो इस घी की रेसिपी हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, ज़रूर इस वीडियो को चेकआउट कीजिएगा। ये इतना बेहतरीन घी घर में बन के तैयार होता है ना कि आपको क्या बताएं। इसमें एक अच्छी सी खूबसूरत सी जो है ना कैरेमल वाली स्मेल आती है, लेकिन मीठा बिल्कुल भी नहीं होता। तो आप इसको रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, ऊपर आई बटन भी मौजूद है, राइट हैंड कॉर्नर पे आप क्लिक कर सकते हैं और रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा ज़रूर कि रेसिपी लगी कैसी। तो देखें यहाँ पर हमने पेड़े भी तैयार कर लिए हैं। बस इसे पंखों की तरह, जिस तरह से कागज़ के पंखे बनाया करते थे ना बचपन में, बिल्कुल इसी तरह से आपने इसे लपेटना है और जो है हम इसका पेड़ा तैयार करेंगे। तो पहले हमने घी इसमें डाल दिया था, फिर हमने सूखा आटा डाल दिया और इस तरह से इसका पंखा बनाते जाएंगे। हल्का हल्का इसे खींचते भी जाएंगे ताकि ये लंबाई में जो है थोड़ा सा बड़ा होता जाए। और बस ये देखें मैदा तो है नहीं, अगर ज़्यादा खींचा आपने तो ये आटा टू ये जो है ना आपका टूट जाएगा। तो इसे बस इस तरह से लपेट के अब पेड़े जो हैं हमारे तैयार हो गए हैं। तो सारे पहले हम पेड़े तैयार कर लेंगे और फिर हम इसे एक एक करके बेलना शुरू करेंगे। यहाँ पे कीमा एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। देखें ये अब जो है कीमा ऑलमोस्ट अच्छे से जो है वो पक चुका है। तो इसकी अब जो है ना थोड़ी सी भुनाई कर लेंगे ताकि प्याज और टमाटर वगैरह जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं कीमे में। अच्छा, यहाँ पर देखें हमने जो सारी ये चीज़ें हैं ना, कीमा, पराठा, अंडे वगैरह, ये बिल्कुल एक घंटे के अंदर अंदर बनाए थे। तो ये रेसिपी काफ़ी जल्दी बन के तैयार होती है। आप कीमा भी बना सकते हैं, पराठे भी बना सकते हैं। बस साइड साइड पर ना आप दोनों चीज़ें करते जाएं तो सारी चीज़ें एक साथ इकट्ठा आपकी बन के तैयार हो जाएंगी। और अब ये जो है पराठों को हमने अच्छे से बेल लिया था और इसे तवे पे डाल के ना आपने अब इसे सेकना है। तो यहाँ पे देखें ये हमने बड़ी साइज़ के पराठे बनाए थे क्योंकि जल्दी में थे, टाइम कम था, तो सोचा कि बड़ी बड़ी साइज़ के बना लें तो जल्दी जो है ना ये बन जाएंगे। और यहाँ पे हमने इसे तवे पे डाल दिया, हमने फ्राइंग पैन में इसको बनाना शुरू कर दिया था।
नीचे से एक साइड जब अच्छे से पक जाए तो इसे पलट दे लेंगे और नीचे की साइड को भी पकने देंगे, ऊपर से लगाएंगे थोड़ा सा घी। तो बस ये पराठों में जो है ना वो घी का ही फ्लेवर अच्छा लगता है, चाहे बाज़ार का घी हो, देसी घी हो या जो भी आपने घर में घी बनाया हो वो लगा लें। घी ना हो तो बटर लगा सकते हैं और बटर नहीं तो तेल भी लगाया जा सकता है, जो आपकी मर्ज़ी हो। तो ये देखें अच्छे से ज़बरदस्त से खस्ता पराठे बने हैं और फ्रेश पराठों की तो बात ही कुछ और होती है। और स्पेशली अगर नाश्ते में आप पराठे बनाएं अंडों के साथ या कीमों के साथ तो बस इसका जो मज़ा आता है ना वो आपको खा के ही पता चलेगा, ठीक है ना। तो देखें यहाँ पे हमारे पराठे भी बन रहे हैं और ज़बरदस्त सा खस्ता पराठा एक तैयार है। तो एक एक करके हमने सारे पराठे पहले सेक लिए थे और फिर एक साथ ही जो है ना हम सारी चीज़ें सर्व करेंगे। अच्छा, ये रेसिपी शेयर करने की हमें इतनी जल्दी थी ना आपके साथ कि आज सुबह ही हमने ये बनाई थी रेसिपी और आज ही रात को ना फ़ौरन ये रेसिपी अपलोड हो जाएगी। तो ये है मकसद ये है कहने का कि आपने ये जो है ना रेसिपी इस आने वाले वीकेंड पर ज़रूर बनानी है अपनी फैमिली के लिए और घर में अगर आपने दावत की हो, ब्रंच किया हो तो उसमें भी आप ये बना के सर्व करें, आपके गेस्ट को यकीन जाने बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो देखें ये कितना खस्ता पराठा बना है, बहुत ही क्रंची, क्रिस्पी और मज़े का बना था। तो बस ये है कि इसी तरह से आप भी बनाएं और अपने प्यारों को खिलाएं। <laughs> तो यहाँ पे देखिए पराठे तो अब बन गए हैं, अब आपको कीमे की शक्ल दिखा देते हैं। तो कीमा जो है ना बहुत ही बेहतरीन बना है, इसकी शक्ल देखें कितना ज़बरदस्त बना है। कोई देख के कहेगा भी नहीं कि इतनी आसानी से आपने ये कीमा बनाया था। सारी चीज़ें इकट्ठा डाल दी थी और ये है कि हमने चख के देख भी लिया, नमक वगैरह बिल्कुल बराबर था। ऊपर से हमने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया, थोड़ा सा इसमें जो है ना पानी डालेंगे अंदर और इसमें डाल देंगे अंडे। तो हमने यहाँ पे पाँच अंडे डाले हैं, आप पाँच या उससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और इसे जो है ना ढक के आपने बस एक आध मिनट ही पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना। अगर योक्स आपको रनी रखने हैं तो बेशक इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाइएगा, वरना ये है कि सारे योक्स भी जो हैं वो आपके पक जाएंगे। तो ये देखें इसकी कितनी खूबसूरत शक्ल निकल के आई है। अंडे भी पक गए, नीचे कीमा भी आपका अच्छे से पका हुआ है। ऊपर से छिड़केंगे थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया और काली मिरी और इसको पराठों के साथ सर्व करें। तब आप भी इसे बनाएं और अपने प्यारों को खिलाएं।